36 गड़ में जो कक्छा 10 वी में और कक्छा 12 वी में सप्लीमेंटी आये हैं चाहा वो प्रेटिकल एक्जाम में आये हुए हो चाहा थेवरी एक्जाम में उनका टाइन टेबल आ चुका है तो इस वीडियो में बेसिकली हम इसी के उपर बात करेंगे कि आपको एक्जाम सेंटर कहां पर मिलेगा कितने टाइम आपको एक्जाम होगा कौन सा पेपर किस तारीक को है पूरा इसी के उपर बात करेंगे आपको प्राश्न पत्र कितने टाइम मिलेगा कितने टाइम पहले आपको exam center परिछा दिलाने के लिए जाना है दोस्टो चैनल परना हो तो चैनल को subscribe कर वीडियो को like किजिए चले बीना किसी देरी के वीडियो को start करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दू आपका जो exam है exam center में होगा अब exam center आपको कहां मिलेगा अब आप सोच रहे होगे कि क्या फिर से हमें अपने school में बैठ के दिलान होगा तो ऐसा इस बार नहीं है ऐसा हो भी सकता है नहीं भी ये पूरा depend करेगा admit card के उपपर जब आपका admit card आएगा उसमें लिखा होगा कि आपको कहां पर किस school में जाका exam देना है तो एब आपने mind से हटा दो कि हमें अपनी school में फिर से मौका मिलेगा exam दिलाने का ये exam center आपके उपर निर्भर नहीं करेगा exam center देने वाले के उपर निर्भर करेगा तो admit card ने पूरा बात लिखा होगा और admit card आपका जल्द लई आ जाएगा मैं आपको वीडियो के माध्धम से बता दूँगा admit card के उपर admit card को डाउनलोड करने का तरीका फिर हाल अभी admit card नहीं आया है जल्द ही आ जाएगा जो गक्षा दस्वी है उनका जो एक्जाम है एक्जाम टाइम 9 बज़े स्टार्ट होगा 12 बच्चे 15 मिनट में समाप्त हो जाएगा आपको अपने एक्जाम सेंटर में यानी परिछा दिलाने के लिए सुबह 8 से 9 बच्चे की बीच में पहुँच जाना है आपको आपका जो पुष्टी का वित्रन होगा आंसर सीट जो मिलेगा 9 बच्चे 5 मिनट में मिल जाएगा 5 मिनट प्रश्ण पत्र को पढ़ने का समय मिलेगा आपका जो एक्जाम है एक्जाम लिखना 9 बच्चे 15 मिनट से आप इस्टार्ट कर दोगे 12 बच्चे 15 मिनट तक फानली आपका पूरा कंप्रीट हो जाएगा अब बात करते हैं कौन सा वेपर किस तारीक को है किस दिन है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सोमवार 4 तारीक को है आपका हिंदी का खीक है उसके बाद मंगल और 5 तारीक को आपका अंग्रेजी का बुद्वार को है समाजी विज्ञान का गुरुवार साथ तारीक को है विज्ञान का सुकुरवार को है देख सकते हैं वैवसाइक पार्टे ग्रम में आप देख सकते हैं सनीवार एविवार यह सब पूरा देख सकते हैं सोम मार्क को आपका गनित का है पूरा इस पीडियाप को देख लेना आप यहाँ पी स्कीन सौर्ड भी ले सकती है तो यह जो भी आप इउपर मैं बताया हूँ टाइन टेबल यह कक्छा दसवी का है अब आईए बात करते हैं क्छा बारवी का तो कक्छा बारवी का भी एड्मीट काड अभी नहीं आया है जल्दी एड्मीट काड आजाएगा एड्मीट काड में लिखा होगा आपको एकजाम दिलाने कौन से स्कुल में जाना है बारवी वालों का भी सेम कंडिशन है कि उनका एक्जाम भी 9 बजे स्टार्ट हो जाएगा सुबह 9 बजे 12 बच्चे 15 मिनट में खतम हो जाएगा बारी वाले का टाइन टेबल यहाँ पे है सोम मार चारतारी को हिंदी का है मंगल बार को उनका अंग्रेजी को है बुद बार को भूगोल का है इस प्रकार से आप पूरे टाइन टेबल को यहाँ पर देख सकते हैं आप जिस भी सब्जेक्ट में सप्लिमेंटी आया होंगे तो यह रहा कुछ इंपॉर्टेन बात बांकी एड्मिन कार्ड में पूरा लिखा होगा क्या आपका एक्जाम चेंटर कहां पे है तो इस वीडियो में इतना ही को भी जानकारी चाहिए कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर दीजिए उसका रिपलाई हम जरूर देंगे और यह आप तयारी कर रहे हो तो तयारी करते रहे है जो पेपर आपका आया था में एक्जाम में वैसी सेम टू सेम आपका सप्लिमेंटरी अग्जाम में भी आएगा जिस टॉप इसी कोस्चन आया थे उसी टॉपिक से इस बाँ भी कोस्चन आया थे तो आप अपने पुराना जो में इक्जाम हुआ था उस प्रश्ण को आप पत्र को आप देखिए और किस टॉपिक से प्राशन पूछे गए थे उस टॉपिक को पूर अच्छे से पढ़ लिजे क्योंकि उसी टॉपिक से प्राशन पूछे जाएंगे तो इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे जल दही नए वीडियो में नए अपडेट के साथ